भी देखा जाए, न्यायपालिका में भी देखा जाए, तो सबसे ज़्यादा जो संख्या होनी चाहिए उन लोगों का नहीं है।
लेकिन मैम, सेना में आरक्षण जैसी कोई चीज़ है नहीं, लागू होता नहीं आरक्षण, तो ऐसे में सैनिकों की जाति जान के उनका सर्टिफिकेट, जाति आधारित उनका सर्टिफिकेट लेके सरकार क्या प्रूव करना चाहती है, क्या जानना चाहती है?
देखिए, बीजेपी आरएसएस की सरकार ही जाति बना करके समाज के लोगों को बांटने का काम किया है। अब जैसे जैसे समाज के लोग जागरूक हुए हैं कि हमारी जाति जनगणना करके और हमको बताया जाए कि हमारा परसेंटेज क्या है और उस आधार पे हमको नौकरी में, रोजगार में, हर जगह पर हमको बराबर की भागीदारी दी जाए। लेकिन जो जिन लोगों ने जाति बनाई वो लोग जहां हमारे अधिकार की बात आती है वो अधिकार नहीं देना चाहते, बल्कि जाति के नाम पर, धर्म के नाम पर, हिंदू के नाम पर, मुस्लिम के नाम पर, भारत पाकिस्तान के नाम पर, मंदिर मस्जिद के नाम पर हमारे जो समाज के लोग हैं उनको गुमराह करके उनका वोट लेने की राजनीति करती है। मैंने तो देखा है कि तमाम जाति के नाम पर उन्होंने मंत्री बनाया। जब चुनाव आता है, विधानसभा का चुनाव होता है, लोकसभा का चुनाव होता है, तो उस चुनाव के मौके पर जातीय मंत्री बना करके और समाज के बीच में टीवी चैनलों के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से जनता में एक प्रचार किया जाता है कि हम इतनी जाति के लोगों को मंत्री बनाया और इतनी जाति इसलिए कि हमको उस जाति के लोगों को वोट मिलना चाहिए। लेकिन जब उनकी भागीदारी की बात आती है, चाहे वो सेना में हो, चाहे वो कार्यपालिका में हो और चाहे वो न्यायपालिका में हो, तो वो फिर वो मुकर जाते हैं। इसलिए कि तब उनको जाति नहीं दिखाई देती, केवल वोट लेने की बात आती है तब उनको केवल जाति दिखाई देती है।
उत्तर प्रदेश में राज्य मंत्री दिनेश खटीक हैं जिन्होंने इस्तीफा दिया है ये कहते हुए कि दलितों का सम्मान नहीं है बीजेपी में और खास करके उत्तर प्रदेश सरकार में। और आपने भी जब इस्तीफा दिया था तो यही कारण कुछ रहे थे आपके भी। आपको लग रहा है कि अब इस तरीके से जो इस्तीफे आ रहे हैं दलित समाज समझेगा और बीजेपी को वोट नहीं देगा अब?
देखिए, आज जो बड़े पैमाने पर दलित समाज के लोग अपने को, अपने अधिकारों से जो वंचित हैं, जो उनका अधिकार छीना जा रहा है, संविधान में कानून को ख़त्म किया जा रहा है, नौकरियों में आरक्षण ख़त्म किया जा रहा है, रोजगार में आरक्षण की व्यवस्था ख़त्म की जा रही है, ठेकेदारी में आरक्षण की व्यवस्था जो ख़त्म की जा रही है, निश्चित रूप से समाज के लोग समझ रहे हैं। और जो अभी मंत्री जी ने जो इस्तीफा देने की बात हुई, इस्तीफा उन्होंने गृह मंत्री को दिया और फिर उन्होंने फिर वापस ले लिया। कहीं न कहीं लोग स्वार्थ में पड़े हैं। अगर निष्पक्ष भाव से इसकी आवाज़ को विधानसभा में मंत्री रहते, अगर वो विधानसभा में उठाते तो इसे पूरे देश और पूरे बहुजन समाज के लोगों को एक अगर महसूस होता कि एक हमारा समाज वो अनुसूचित वर्ग का समाज है और वो मंत्री रहते कम से कम हमारी आवाज़ को विधानसभा में उठा रहे हैं, हमारी अधिकार की बात कर रहे हैं, लेकिन वो तो अपने स्वार्थ के लिए एक मंत्री रहते, बीजेपी में मंत्री हैं और इसके बावजूद उनके अधिकारी बात को अनसुनी करता है। और उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि इस नाते कि मैं अनुसूचित जाति का हूँ और अनुसूचित जाति होने के नाते मेरी बातों को अनसुनी की जा रही है, हमारी बात को प्रशासन के लोग नहीं मान रहे, हमें बैठकों में नहीं बुला रहे हैं। मंत्री मंत्रिमंडल की जब बैठक होती है या कोई भी ऐसे अधिकारियों की बैठक होती है तो वो बैठक में उस विभाग से संबंधित हमें नहीं बुलाया जाता है, इस नाते कि मैं अनुसूचित जाति के हूँ। ये बीजेपी आरएसएस की सरकार जब संविधान की बात आती है, आरक्षण की बात आती है, लोकतंत्र की बात आती है, आज़ादी की बात आती है, तब ये धर्म पर उनको गुमराह करने का काम करते हैं। और जब वो आ, जब वो अपने जब उनको प्रतिनिधित्व पर उनको बैठाते हैं तो फिर उनको वो अधिकार छीन लेते हैं जिसका आवाज़ उन्होंने बुलंद किया कि हमारे अधिकारों, हमारे आ, हम एससी होने के नाते हमको अनसुनी किया जा रहा है। ये कहीं ना कहीं बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के भारत के संविधान के साथ एक खिलवाड़ किया जा रहा है। हाँ, फिर से
लेकिन वही बीजेपी जब अपना कैंडिडेट देती है राष्ट्रपति के लिए तो एक आदिवासी महिला को चुनती है।
ऐसे क्यों कर रहे हो आप लोग? चाय भीड़ आदमी भीड़ आ जाएगा तो चाय अंदर कर देंगे।
देखिए, बीजेपी आरएसएस की सरकार ने जो आदिवासी राष्ट्रपति को जो उन्होंने बनाने के लिए जो घोषणा किया, एक साजिश थी। इस बार विपक्ष के लोग बड़े पैमाने पर राष्ट्रपति अपना बनाना चाहते थे कि संविधान को मानने वाला, संविधान को संपूर्ण रूप से लागू कराने वाले व्यक्ति, संविधान के खिलाफ आवाज़ उठाने वाले, संविधान के खिलाफ जो लोकसभा में बिल पास हो रहे हैं उस बिल का विरोध हो, ऐसा ये दो साल से लगभग लगातार चल रहा है कि ऐसा ऐसा राष्ट्रपति हम सब बनाएंगे। क्योंकि रामनाथ कोविंद जी को भी इन्होंने एससी होने के नाते इनको बना बनाया, लेकिन बनाने के बाद इनको मंदिर में नहीं जाने दिया गया। मैं तो कहती हूँ राष्ट्रपति जी को, रामनाथ कोविंद जी को, उनको मंदिर में जाना ही नहीं चाहिए, इसलिए कि वो हम संविधान से वहाँ राष्ट्रपति बन करके गए थे, उनको संविधान को नमन करना चाहिए, उनको संविधान से सीख लेना चाहिए। लेकिन आज जो द्रौपदी जी को उन्होंने जो जनजाति की हैं द्रौपदी जी, उनको राष्ट्रपति पद के लिए जो उम्मीदवार बनाया, ये कहीं ना कहीं विपक्ष के लोगों को कमज़ोर करने के लिए कि हर क्षेत्र में कहीं ना कहीं आदिवासी समाज के लोग हैं, तो कुछ लोगों ने जो वोट दिया है विपक्ष के लोगों ने, ये मान करके कि अगर हम द्रौपदी जी को वोट नहीं करेंगे तो आदिवासी समाज के लोग हमें साथ नहीं देंगे, तो अपनी कुर्सी बचाने के लिए, अपना उस प्रदेश में उस आदिवासी समाज का वोट लेने के लिए एक साजिश की है बीजेपी आरएसएस की सरकार। इनके कुछ लोग ऐसे हैं जो रणनीति ही बना करके कैसे ये पहले 20 साल की भावनाओं को समझते हुए ये रणनीति तय करते हैं, जिसके नाते आज विपक्ष फेल हुआ है। लेकिन मैं कहती हूँ कि हमारे बहुजन समाज के लोग आज भी मजबूत हैं और निश्चित रूप से संविधान को बचाने के लिए, लोकतंत्र को बचाने के लिए, बहुजन की आज़ादी को बचाने के लिए कमर कस करके जंग लड़ेंगे और निश्चित रूप से 2024।
के पहले जंग होगी और 2024 में बीजेपी को सत्ता से बाहर करने के लिए, नरेंद्र मोदी को सत्ता से बाहर करने के लिए पूरा बहुजन समाज एकजुट होगा।